Hello and Welcome to Sports तक IPL का ये सीजन, सीजन आफ कमबैक्स भी रहा है और एक ऐसा ही कमबैक हम आपके साथ लेकर आए हैं हमारे स्पेशल सेग्मेंट में जिसका नाम है भारत पैट्रोलियम कॉपरेशन लिमिटेड पफॉर्मर ओफ दे डे बीपी सेल पफॉर्मर ओफ दे जो मुकाबला ह हुआ भी था कॉलकाता वसिस हैदराबाद ये परफॉर्मर जो है था तो हारे हुई टीम से लेकिन इस सीजन जिस तरीकी की परफॉर्मेंस दी हैं इन्होंने जबरदस्त एक के बाद एक इंप्रूमेंट दिखाई है और एक वक्त पर जो करियर कहीं खो गया था बड़ी त तगड़ा लॉंचिंग पैड मिला महिंद्र सिंग धोनी लबी डबलू की अपीर है ये जो ओन फील्ड अमपैर नॉट आउट देते हैं रिव्यू लिया जाता है और फिर ये पाया जाता है कि महिंद्र सिंग धोनी आउट हैं मैंग मारकंडे 2018 के IPL ओपनर में तीन विक्टिन आते हैं अपने दो पैश्रुवाती मुकाबलों में साथ विक्टिन आते हैं और उनके बारे में बहुत ज़्यादा बात होने लगते हैं और मुंबई इंडिन्स की स्काउटिंग की बहुत तारीफ होती है सचिन टेंडूलकर से लेकर रोही शर्मा तक उस सीजन में सबने इनकी तारीफ करी और पूरे सीजन में देखेंगे आप तो परफॉमेंसे भी अच्छी रही दोजार अठारा में जबर्दस परफॉमेंसे आई देन दोजार उननिस में इनका इंडिया डेब्यू भी हो गया भारत के लिए सिर्फ एक मुकाबला खेला चौबिस की तारीक आस्ट्रेलिया सामने थी और उस मुकाबले में भारत की तरफ से सबसे महेंगे स्पिनर रहे थे और उसके बाद मानो महेंग मारकंडे कहीं खोसे गए 2019 निकल गया 2020 निकल गया 2021 निकल गया 2022 निकल गया और शायद इसी तरीके से 2023 भी निकल जाता इस बीच अब यह हैदरबाद की तरफ हैं संड्राइजस हैदरबाद ने भी स्टार्ट महेंग मारकंडे से नहीं किया था बावजुद उसके कि इस सीजन उनकी डॉमेस्टिक में परफॉमेंसे अच्छी रही फर्स क्रिकेट भी अब खेलने और शायद वो पहलो इनको काम आ रहा है गेम पर और जादा काम किया है जो सिर्फ मेंग मारकंडे पहले गूगली के लिए जाने जाते थे अब गेम में जो है वेरेशंस अपनी एड करी हैं साथ ही साथ लेग ऑ्जे कुप पर भी इन्होंने काम किया है और वो इस सीजन में दिख भी रहा है और इस सीजन अदरबाद में शुरुवाती दो मुकाबले तो नहीं खिलाई लेकिन उसके बाद जो मैंग मारकंडे अभी तक खेले हैं तो अगर आप स्पिनर्स की बात करेंगे जिन्होंने 10 या उससे उपर ओवर्स डाले हैं उसमें सबसे जादा एकॉनोमिकल रहे हैं तक्रीबन साड़ कोई कहानी नहीं जिन्होंने बहुत जादा सक्सेस देखा फिर सबने सोचा कि एक खतम हो चुके नहीं प्यूश शावला ऐसे बलकि एक यंग्स्टर की कहानी है जो शायद कहीं खोसा गया था जिससे बहुत जादा उम्मीदे थी इंडिन क्रिकेट को भी और बीच में रास से कर रहे हैं कि जी वापस करते हुए अच्छा थोड़ा बहुत परफोर्मेंस करते हैं ऐसा नहीं है आंकड़ों पर एक नजर डालते हैं कि आंकड़े इस सीजन मैंक मारकंडे के किस तरीके से रहे हैं आप देखे पंजाब किंग्स के अगेंस जब वापसी कर रहे थे चार ओरों में सिर्फ 23 रन और दो आउट वहां पर भी किये डैली कैपिटल्स के खिराफ भी थोड़े से महेंगर है चार ओर 34 रन कोई विकेट नहीं डैली कैपिटल्स के साथ जो अगला मुकाबला हुआ रिवर्स विक्षर उसमें इन्होंने अपनी परफोर्मेंस भी रिवर्स कर दी और चार ओरों में सिर्फ 20 अंदे कर दो आउट किये जबर्दस परफोर्मेंस फिर जो हम मुकाबले की बात कर रहे हैं चार ओर 29 रन और एक विकेट कॉलकाता नाइट अटर्डिस के अगेंस ऑर इसमें इन्होंने करी जो हम बात करते हैं और एकसिक्ट करते हैं एक रिस्ट बिनर से दिलेर गेंद बाजी आंद्रे रसल ने आकर इनको आटेक किया और आंद्रे रसल इनको अटेक करना चाहा उस वक्त पर ये first class cricket भी नहीं खेले थे, under 23 उस तरीके से मुकाबले खेल रहे थे और साथ इसाथ पंजाब में धीरे धीरे performances देते वे आगे बढ़ रहे थे बढ़ देन उसके बाद एक साल के बाद ही तुरंद गायब से हो गए थे अगले सीजन दे मुंबई इंडियस ने राहूल चेहर के उपर जादा भरोसा दिखाया उसके बाद राइस्तान रॉयल्स भी जब गिया तो वहाँ पर भी मौके उस तरीके से नहीं मिले तो पहले सीजन के बाद अगर आप देखेंगे आईपेल में भी इने उतने जादे मौके नहीं मिले तो अपने आप में एक एडिट प्रेशर लेकर आ रहे थे लेकिन यहाँ पर मैंक मारकंडे ने वापस जो है जबरदस गेंदबाजी करी और उस गेंदबाजी से वापस अपना नाम भी बना रहे हैं जहाँ पर हम देखने कि चायए वो जुजवेंदर चहल, कुल्दी, प्यादव, इंडिया खेलने वाले स्पिनर्स उस तरीके से गेंदबाजी नहीं करने एडम जैंपा भी थोड़ी सी mix performance कम मुकाबले के लिए बड़ थोड़े महेंगे भी रहे वहीं पर मैंग मारकंडे ने सबसे economical, सबसे किफायती और सबसे effective गेंदबाजी अब तक करी है एक ऐसी टीम में रहते हुए जो otherwise struggle कर रही है शायद आप गेंदबाजों में पिक करें तो मैंग मारकंडे का नाम होगा और बल्लेबाजी में पिक करें तो हेंडिक क्लासिन, हेंडिक क्लासिन की कहानी भी हमने आपको एक दिन पहले बताई थी किस तरीके से बहुत जादा अंडर रेटिड है अगर आप कभी अंडर रेटिड टी ट्विंटी इलेवन बनाएंगे ओल टाइम तो उसमें हेंडिक क्लासिन का नाम सबसे पहले ज़रू डालेगा क्योंकि ना उनकी टीम सवताइफरिका भी उस तरीके से मौके नहीं देती है शुरूआत में आप तो खेर पर्फोर्मेंसे जी आ रही है कि आप इग्नोर नहीं कर सकते तो उन्होंने अपनी जगह वहां पर बनाई और इस मुकाबले में भी जो हैदरबाद हारी में मायंक मारकंडे बट अगर इस मुकाबले से हम लेकर आएंगे कि भारत पैट्रोनिम कॉपरेशन लिमिटेड परफोर्मर अफ दे उस तरीके से जिन्होंने मैच बनाया जिताया वो कौन थे तो वो थे वरुन चक्रवर्ती जिन्होंने जब आखिर में 30 गेंदों पर 28 रन चाहिए थे वहां पर 18 गेंदे डाली यानि कि 3 ओवस डाले और उनके उन 18 गेंदों में बल्ले से सिर्फ और सिर्फ आठ रन आये थे तो वरुन चक्रवर्ती मैंक मारकंडे दो स्पिनर्स जिनके अराउंड हम मिस्ट्री की भी बात करते हैं और वरुन चक्रवर्ती कावी बीता सिजन बहुत बुरा गया था लेकिन उन्होंने भी एक कमबैक किया है मैंक मारकंडे को मौके ही नहीं मिल रहे थे उन्होंने भी जबर्दस comeback किया है तो एक comeback की जो कहानी थी वो एक तरीके से थी हमारी BPCL performer of the day जो हमाँ आप तक दे कर आए ऐसे हर मुकाबले के बाद ऐसी कहाने आप तक पहुचाते रहेंगे तो आप इसी तरीके से प्यार देते हैं अगर आपको पसंद आ रहा हो तो comment section में ज़रूर बताएं किसी और खिराडी के आप कहानी चाहते हो वो भी हमें बताएं वीडियो को like और share ज़रूर करें अपने दोस्तों के साथ क्योंकि जब एक youngster इस तरीके से perform कर रहा हो वापसी कर रहा हो तो उसे सिर्फ अपनी team में ही support की ज़रूरत ने होती बलकी जो cricket के fans भी है उनको भी ज़रूरत है कि इस वक्त पर महिंग मारकंडे का support करें और इसी तरीके से उनका career जो है वापस track पर आए इस वीडियो में इतना ही अभी आपस इजाज़र लेते हैं बहुत बहुत शुक्रिया